जिचोली थाना छेत्र के ग्राम जीन में अवैद रूप से विक्री शराब की विक्री पर रोक लगाने की मांग तथा बेचने वालों पर कारिवाही की मांग को लेकर आधा सेकड़ा महिलाओं ने थाना प्रभारी अजैसों ये महिला डेस्क प्रभारी सेवंती परते को ग्यापन सौपा ग्राम की सरपंच जेवती उगडे लंकुबाई बारसकर गीता जरबडे ने कहा कि शराब से जवान युवा सुभा से शराब पी रहे हैं आए दिन मारपीट सहीत अने घटनायक भड़ रही हैं गाउं में विवाद होते हैं गुंता बाई खाडे सुमन सीमा कौसु बारसकर सरीता मालवी ने कहा शराब पीकर घरों में वाद होते हैं हमारे घर लोग घर का राशन तक बेज देते हैं खुद भी खाना नहीं खाते हैं और हमको भी खाना नहीं खाने देते हैं हम परिशा आप लोग यहां पर क्यों पहुंचे हैं हम बहुत परेशान है और सबकुमने खटा किया संगटन किया हमने क्या चाहते हो आगे आप यह चाहते हैं कि सराफ बंधना चीं का पूरी दुकाने की भी बंधना कि दुकान लगाएंने कछ्छी-पन नहीं हम लोग नाच शानल खाने का गल्ला नी रहता हमारे अठा नहीं रहता हमारे ड्रम में तो कौन बैज देता क्या है आठा का पीने वाले घर ले गाते तो वह सा इसलिए आपने आवेदन दिया है और सुब्द भी कुप्पी आई है करके सामने सगे में बोलने गए तो कोई सुनने को तायर नहीं मेरा 40 लिटर की कुप्पी आज बिए आप सरपंज मेडम हो तो यह जो आज जीन के स्टाप पे क्यों ढेर सारी मैलाएं कतिर होती है पुलिस की टीम भी यहां ही हुते, यह नासामुक्ती के लिएbres सब्सक्राब करना है झाल झाल